जय हिंद साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। आज का सबसे गंभीर मुद्दा है आप लोगों का, वो है असफलता। आखिर क्या है असफलता और उसके क्या-क्या कारण है, तो आप जानेंगे कि हारने का डर, हारने का डर यानी फेल होने का डर, फेल होने का डर यानी कामयाब न होने का डर, असफलता का डर क्या हो सकता है। जैसा आप जीतना चाहते हैं, आप में जुनून है कि मुझे कुछ करना है, लेकिन मन में डर है कि नहीं जीत सकते। जैसा इंडिया टीम के साथ हुआ, अंतिम फाइनल मैच का हारने का डर। वैसे ही लोग क्या कहेंगे, आप पेपर पास करना चाहते हैं, आप पेपर देना चाहते हैं, पर डरते हैं लोग क्या कहेंगे। डर बैठ जाना कि फेल होने पर लोग क्या कहेंगे, ये हमारा समाज क्या कहेगा, ये परिवार क्या कहेगा, ये रिश्तेदार क्या सोचेंगे, उनके बारे में सोचते रहना, ये पहले से एक भय। जैसे बचपन में हम जब छोटे थे तो हमें डराया जाता था, बाहर मत निकल बेटा, हाउ खा जाएगा। अरे भैया हाउ कहाँ है, हमने देखा भी नहीं, वो डर भी रहे थे। और आज भी अपने भांजा भतीजा बेटे उनको हम डरा रहे हैं, बाहर मत जा, बाहर हाउ है। वो एक भय अंदर ही अंदर इंसान को तोड़ देता है। हाँ, आप ये कहेंगे शर्मिंदा होने का डर, बिल्कुल सही कहा आपने कि असफलता का प्रमुख कारण जो है वो शर्मिंदा होने का डर भी है। वो अपने अंदर ही अंदर जो है एक अरे काल रूप धारण किए हुए बैठा है। उम्मीद पर खरा न उतरने का डर। आपने सोचा कि यूआरओ का रिजल्ट जो है वो पॉजिटिव नहीं रहा, आपने सोचा कि सब इंस्पेक्टर में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, आपने सोचा कि इस बार रीट में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। बिल्कुल आपसे उम्मीद थी, उन अध्यापकों को उम्मीद थी, उन दोस्तों को उम्मीद थी, उन परिवारजनों को उम्मीद थी, उन रिश्तेदारों को उम्मीद थी और उस समाज को भी उम्मीद थी जिससे आप आते हैं। वह भी चाहता है कि हमारा समाज, हमारा क्षेत्र, हमारा देश, हमारा गांव तरक्की करे, लेकिन वो डर आपके अंदर है। अब उस डर को कैसे निकाला जाए? आप अच्छा करते हैं लेकिन डर है कि लोगों की उम्मीदें पूरी नहीं कर पाएगी। मैं एक बात बोलूं, लोगों की उम्मीदें पूरी नहीं कर पाएंगे, हमें उन लोगों के बारे में सोचना ही नहीं। आपको जीवन एक बार मिला, जीवन एक बार मिला है, मिला है। अपनी सोच सकारात्मक रखें। चींटी जब पहाड़ चढ़ती है तो गिरती है, फिर चढ़ती है, फिर गिरती है, फिर चढ़ती है, फिर गिरती है, लेकिन वो पहाड़ जरूर चढ़ती है। उसकी सोच पॉजिटिव है कि मैं ये कर सकती हूं, तो आप भी कर सकते हैं। जीवन एक बार मिला है, कोई कुछ क्या बोलेगा, क्या सोचेगा, आप लोगों को मालूम होगा।
उर्फी जावेद के बारे में भी लोग क्या सोचते हैं, पर वो जी रही है ना। देश के सबसे बड़े पद पर बैठे हुए व्यक्ति के बारे में लोग क्या क्या बोलते हैं, किसी बड़ी पार्टी के नेता के बारे में लोग क्या क्या बोलते हैं, किसी अभिनेता कलाकार के बारे में क्या क्या बोलते हैं। लोगों का काम है बोलना, वो बोलेंगे। आपने टीम इंडिया अच्छी खेली तो वाह, क्या रोहित, क्या श्रेयस अय्यर, क्या केएल राहुल, क्या विराट कोहली, और बाद में ये तो अपने रिकॉर्ड के लिए खेल रहे थे, ये तो सट्टा बाजार में फिक्स हो चुका था, इन्होंने भारतीयों का दिल तोड़ा है। भैया ये दुनिया आपको जीने नहीं देगी। तो लोग क्या कह रहे हैं उसको आप कभी भी माइंड मत कीजिए, आपको अपना काम करना है। जब मैं पढ़ा रहा हूं, मेरे साथी पढ़ा रहे हैं या युवा व्यक्ति जो भी बढ़ रहा है, आलोचना उसी की होती है जो आपसे आगे है, जो आपके बराबर है वो आलोचना करेगा। एक इधर बेरोजगार, इधर बेरोजगार, ये इधर वाला उसको बोलेगा कि तू बेरोजगार है, क्योंकि दोनों बेरोजगार है। इधर गवर्नमेंट जॉब वाला, इधर बेरोजगार, ये बोले हाँ हाँ ऐसे ही लग गया होगा, या ये वाला उसके लिए बोल सकता है। तो उनको आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए। अब हमें दूसरा काम क्या करना है, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देवें। ये सुंदरता, ये दौलत, ये शोहरत, ये जमीन, जायदाद, घर, मकान, एक दिन सब सुपुर्दे खाक हो जाना है, मिल जाना है इस मिट्टी में, तो किसके लिए यूं दौड़ भाग कर जाना है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, अपने दोस्तों के साथ समय बिताएं, परिवार के साथ समय बिताएं और किसी भी प्रकार का तनाव ना लें कभी भी, क्योंकि कहा गया है कि चिता में एक बार जलता है पर चिंता में बार बार जलता है। आपकी असफलता का कारण क्या है, आप क्या मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। फिर अपने उस वीडियो को लेकर आते हैं और उसके ऊपर बात करते हैं कि हाँ मैं इस डर के कारण फेल हुआ। क्या आपने पहले कोई एग्जाम दिया है और आप उसमें अगर असफल हुए हैं तो एक बार जरूर बताइएगा, ताकि ये आज का सेशन जो है हमारा बहुत बड़ा हो सके और हम जान सके कि असफलता क्या है। उस प्रकार जैसे छोटा बच्चा अपने पापा को कहता है पापा बीड़ी मत पी, तो पापा बोलते हैं अरे चुप, तुझे क्या पता है। उस बच्चे को डरा दिया गया। अब वो कभी भी अपने पापा को ये नहीं कह पाएगा, जबकि उसके पापा गलत थे, बच्चा सही था। तो आप भी कहीं ना कहीं गलती कर रहे हैं तो मुझे जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।